Hello student, very very good morning, good evening, good afternoon, whenever you are watching. तो चलिए आज का क्लास यानी कि Heredity and variation का क्लास शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले एक, एक सुंदर सा लाइन, खूबसूरत सा लाइन को पढ़ लेते हैं। हो सकता है कि आप लोग का ज़िंदगी में काम आए इस लाइन से। चलिए देखते हैं। देखिए क्या कहा जा रहा है। आपने अगर ज़मीन से शिखर को छूने की सपना संजोया तो अपने आप को गलत मत समझिएगा। यहाँ पर अपने होता आपने लिखा हुआ है, तो अपने आप को गलत मत समझिएगा। जरा आगे चलकर देखिए, कहीं आपका इन शिखर से कोई नाता तो नहीं। देखिए अक्सर हम लोग के लाइफ में क्या होता है कि हम लोग जिस एरिया में रहते हैं या फिर जिस घर में हम लोग का जन्म होता है, हो सकता है कि वो सब अमीर ही नहीं होता है, गरीब भी होता है। लेकिन हम लोग तो सपना बड़े बड़े सजो लेते हैं, है ना, ताकि हम ये बने वो बने ऐसे बने। तो देखिए सपना ऐसे नहीं आता, जब तक उससे आपका कोई रिश्ता नहीं होता ना, तब तक कोई सपना नहीं आता हम लोग के अंदर। तो इसीलिए कह, कहा जा रहा है कि आगे चलकर देखिए, कहीं आपका इन शिखर से कोई नाता तो नहीं। सही बात है, हो सकता है कि उन शिखर से आपका कोई नाता है और आपकी संघर्ष और आपकी स्ट्रगल, आपकी मेहनत वहाँ तक पहुँचा दें, उस मुकाम तक पहुँचा दें। तो इसीलिए कोई भी शिखर के बारे में सोचकर, कोई भी मंजिल के बारे में सोचकर रास्ता मत भूलिएगा, ठीक। तो चलिए आज का क्लास हम शुरू करते हैं, Heredity and variation. चलिए हम लोग का पहला क्लास जो है Heredity and variation का शुरू करते हैं। तो चैप्टर फोर है हम, ठीक, ये चैप्टर फोर है Heredity and variation, ठीक। यहाँ पर हम Heredity एंड इवोल्यूशन भी लिखते हैं कभी-कभी, चलिए कोई बात नहीं। तो शुरू करते हैं। इसमें देखिए इस साल यानी कि सीजन, सीजन जो है सीजन ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो एग्ज़ाम होने वाली है, इसमें क्या होगा कि इसमें जो है मतलब सिर्फ Heredity वाला ही पोर्शन आने वाला है और इवोल्यूशन को छांट दिया गया है। मैंने तो आप लोग को बताया ही था, सिलेबस रिड्यूस्ड करके ऐसे वीडियो बनाया था एक ठो, तो आप देख सकते हैं जाकर के इस चैनल पे, ठीक। तो Sanjeet biological world अगर जैसे सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो तुरंत आ जाएगा और प्लेलिस्ट में ये भी वीडियो होगा, तो वहाँ से भी जाके देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए शुरू करते हैं, क्या क्या पढ़ना पहले ये देख लेते हैं ऑब्जेक्टिव्स।
क्या कहा जा रहा? The four topic that we are going to study in this chapter are as follow. तो इसमें हम चार टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे, जो कि क्या है, Heredity and variation, और सॉरी यहाँ पर वेरिएशन ना लिखा गया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। यहाँ पर heredity अलग से फिर पढ़ेंगे, law of inheritance, sex determination. तो इन चारों चीज़ के बारे में पढ़ना हम लोग को, चार टॉपिक पढ़ना है। तो आप इस फिगर को ज़रूर देख रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे कि ये फिगर हमने क्यों डाला। देखिए इस फिगर का कहीं ना कहीं इस Heredity and variation से नाता है, ठीक। इस Heredity and variation से इस, इस चैप्टर में, या फिर क्या कहते हैं, इस heredity और variation वाला टॉपिक में इस बिल्ली का यहाँ पर कुछ ना कुछ नाता है। इसका देख रहे हैं कि एक पोर्शन जो है ब्लैक है, है ना, और एक पोर्शन देखिए ब्राउन, ब्राउन है, है ना। तो ये यही जो है, ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, इसका राज जो बताता है ना, ये Heredity and variation ही बताता है, इसीलिए इस फिगर को यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए पढ़ते हैं Heredity and variation. पहले इन सब का डेफिनेशन को जान लेते हैं, और इसके बाद जो हम लोग क्या करेंगे कि Mendel, जिसको कि क्या कहा जाता है, heredity का पिता कहा जाता है, मतलब जनक कहा जाता है Heredity एंड इवोल्यूशन का, उसको हम देखेंगे। मतलब genetics जो हम पढ़ रहे हैं ना अभी, इसका पिता माना गया था जिसको, उसके बारे में उसका हिस्ट्री थोड़ा सा देख लेंगे। तो चलिए पहले देख लेते हैं Heredity and variation होता क्या। देखिए क्या कहा जा रहा है, कहा जा रहा है the branch of biology in which, the branch of biology, एक मिनट रुकिएगा। देखिए कहा जाता है the branch of biology in which we study about heredity, in which we, oh sorry, क्या कहा जा रहा है, the branch of biology in which we study about heredity and variations are called genetics. तो देखिए जिस चैप्टर बायोलॉजी का वह ब्रांच जिसमें कि हम क्या करते हैं कि heredity और variations के बारे में पढ़ते हैं, यानी इवोल्यूशन के बारे में पढ़ते हैं। Heredity and variation कहिए या फिर वेरिएशन ही एक्यूमुलेट होके तो इवोल्यूशन को बर्थ देता है ना, तो वही बात है। Heredity and variation के बारे में जहाँ पर है, जिस ब्रांच में बायोलॉजी का, उस ब्रांच को हम कहते हैं genetics, है ना, है कि नहीं। तो चलिए हम लोग इसके आगे पढ़ते थोड़ा सा। चलिए देखिए ये जो फिगर देख रहा है एक आपका महान हस्ती का फिगर है, ये ग्रेगर जॉन Mendel जी है, जिसको कि genetics का पिता माना गया था, माना गया है, है ना। क्योंकि इसका क्या, क्यों ऐसा, कौन ऐसा महान काम किया जो इसको मतलब हम लोग genetics का पिता मानने लगे। चलिए इसके बारे में डिटेल से देखते हैं। ठीक ऐसे ही अभी नहीं बताते तो आगे इस चैप्टर में देखना ही था, तो पहले ये देख लेते, उसके बाद Heredity and variation को बारीकी से हम लोग देखेंगे। चलिए क्या कहा जा रहा है, He is Gregor John Mendel, he is known as the father of genetics. इसको genetics का पिता कहा गया क्योंकि genetics का नींव रखने वाला पहला इंसान यही था, है ना। Who was born on, who was born on 1822 on second of July and died on sixth January 1884। देखिए जिन्होंने कब जन्म लिया था, 1822 को, मतलब 1822 में 22 जुलाई को, और 6 जनवरी को 1884 में स्वर्ग को चले गए। तो चलिए आगे देखते हैं, इसका जीवनी देखते हैं या फिर इसका क्या कहेंगे, इसका फैमिली बैकग्राउंड देखते हैं, कहाँ पर इसका जन्म हुआ था। यहीं से आप लोग को पता चलेगा कि एक कई छोटा भी परिवार में आप जन्म लिए ना, तो अपना सपने को छोटा मत रखिए, है ना। अपना सपने को क्या कहते हैं, अपने हौसलों को बुलंद रखिए, तो कुछ भी, कुछ भी हासिल करने में आप कामयाब होंगे। तो देखिए क्या है, in he was born in, in a farmer family, एक किसान फैमिली में। आजकल इंडिया में भी यही बात है, लगभग आदमी यानी 90% स्टूडेंट जो होते हैं ना, 90 हम कहते हैं, तो मान लीजिए 80% ही कह दे रहे हैं, 20% मान लीजिए सेकेंड क्लास का होता, तो वो फार्मर फैमिली से ही होता। उन लोग का सपना अक्सर बड़ा रख के फिर से छोटा कर लेते, फिर से अपना मन बदल लेते, तो ऐसा नहीं करनी चाहिए। देख लीजिए क्या Mendel से सीखते हैं हम लोग। In a he was born in a farmer family in a village in Haslendorf which is in Austria, now in Czech Republic, जो कि ऑस्ट्रिया में है, अभी चेक रिपब्लिक में है। Okay, he was educated in monastery, एक रिसर्च प्लेस जहाँ पर के मतलब मान लीजिए एक ऐसा प्लेस होता है जहाँ रिसर्च होता, तो इस जगह ही इसको पढ़ाया गया था। या फिर एक मतलब सोच लीजिए ना कि मतलब धार्मिक स्कूल था वो, वहाँ पर पढ़ाया गया था इसको। And he was sent to the University of Vienna to study science and mathematics. और इसको मतलब कि फाउंडेशनल एजुकेशन होने के बाद इसको जो है वियना में भेज दिया गया साइंस और मैथमेटिक्स का स्टडी के लिए। तो चलिए इसके बारे में और देखते हैं डिटेल से। चलिए, and he had not completed his examinations and return to monastery and started experiment on garden pea plant. अब देखिए ये कैसा स्टूडेंट था, मतलब ये कैसे इंसान थे कि मतलब कि अपने, अपने काम के लिए देखिए अपना एग्ज़ाम भी नहीं दिया, अपना पूरा पढ़ाई भी कंप्लीट नहीं किया, मतलब पढ़ाई दिया उसका इम्तिहान दे करके रिजल्ट देख लेता, वो भी करने नहीं कर, किया।
मतलब इम्तिहान देखने, इम्तिहान का रिजल्ट देखने का मौका नहीं रखा और इधर आकर के एक्सपेरिमेंट करने लगा। देख लीजिए कितना होनहार है था बचपन से ही, है ना। तो ऐसे ही हम लोग को भी होना चाहिए, है ना, ताकि कोई भी मुकाम भारी ना लगे हम लोग को। चलिए, he had not completed his examination and return to monastery. उन्होंने अपनी परीक्षा को कंप्लीट नहीं किया और फिर से मोनेस्ट्री वापस आ गया जहाँ पर पढ़ाई शुरू किया था, because that was the research place. Okay, and started experiment on garden pea plant. और उन्होंने क्या किया, यहाँ आकर के गार्डन पी प्लांट पे एक्सपेरिमेंट स्टार्ट कर दिया, जिसको कि हम क्या कहते हैं, पीसम सटाइवम। क्या कहते हैं, पीसम सटाइवम कहते हैं। गार्डन पी प्लांट का बोटेनिकल नेम या फिर साइंटिफिक नेम क्या कहते हैं, पीसम सटाइवम कहते हैं, है कि नहीं। अब चलिए, his scientific background and mathematical approach in the experimental field help him to arrive at the conclusion of heredity mechanism. अब देखिए उसकी साइंटिफिक बैकग्राउंड मतलब रिसर्च वाला बैकग्राउंड और मैथमेटिकल अप्रोच जो था, जो मैथमेटिकल, मैथमेटिक्स में जो इसकी ज्ञान थी, जो क्या किया एक्सपेरिमेंट की तरफ इसको बढ़ाया, एक्सपेरिमेंटल फील्ड में इसका अप्रोच को बढ़ाया, help him to arrive at the conclusion of heredity and mechanism, heredity mechanism. तो ये मतलब यही सब साइंटिफिक बैकग्राउंड, उसके बाद मैथमेटिकल अप्रोच ही इसको क्या किया कि मतलब heredity का मैकेनिज्म तक इसको पकड़ के ले आया, मतलब खींच के ले आया, है ना, एक कंक्लूजन देख के पास, है ना। अब देखिए, where he predict the law of inheritance, जहाँ पर कि जिस मोड़ पे इसका साइंटिफिक बैकग्राउंड और मैथमेटिकल अप्रोच ने लाकर छोड़ा, उस जगह इन्होंने क्या ढूंढा, इन्होंने inheritance, लॉ ऑफ inheritance को खोजा, है ना। उसके बाद for his valuable work in the field of genetics he was called as the father of the genetics. इसकी यही वैल्यूएबल काम के लिए, यही महत्वपूर्ण काम के लिए, ठीक, इस, इसको जो है क्या कहा गया, फादर ऑफ genetics. यही महत्वपूर्ण काम के लिए इसको genetics का पिता माना गया, है ना। तो अब चलिए heredity के बारे में पढ़ते हैं। अब ये Mendel का हिस्ट्री खत्म हुआ, Mendel का लाइफ हिस्ट्री खत्म हुआ। अब जो हम लोग heredity के, heredity और variation के बारे में बारीकी से पढ़ते हैं। ओके, ठीक है, चलिए अब देखिए क्या होता है। Heredity और, heredity और inheritance एक ही शब्द हुआ। Heredity का मतलब इनहेरिट, heredity या inheritance दोनों एक ही चीज़ होता है, है ना, इसलिए मैंने लिखा heredity और inheritance means transmission of character from parents to offspring. Heredity या फिर inheritance का मतलब होता है कि character वो जो पिता में है उसको संतान में आना, यानी बच्चे में आना, ऑफस्प्रिंग में आना, इसी को हम कहते हैं heredity. क्या कहते हैं? इसी को हम heredity कहते हैं। Understood? Okay, now let's come to the next slide.
Okay, variations. What do you understand by variations? Variations refer, variation refers to the to the dissimilar, dissimilarity between parents and progeny and progeny among themselves. देखिए तो क्या होता है कि वेरिएशन का मतलब होता है डिसिमिलरिटीज, मतलब असमानता है। किसके किसके बीच में? बच-, पिता और पुत्र के बीच में या पुत्री के बीच में, मतलब पिता या संतान के बीच में या फिर संतान संतान के बीच में, है ना। प्रोजेनी अमोंग देमसेल्व्स यानी कि भाई बहन के बीच में, पिता पुत्र के बीच में और भाई बहन के बीच में, ये जो चेंजेस होते हैं, है ना, ये जो परिवर्तन, मतलब क्या कहते हैं, ये डिसिमिलरिटीज होते हैं, इसी को हम वेरिएशन कहते हैं। देखिए अब बोलेगा डिसिमिलरिटीज कैसे होते हैं, मेरे भाई तो मेरे जैसे दिखते हैं, है ना, आपके जैसे दिखते हैं, हूबहू तो आपके जैसे नहीं है, नहीं है ना, तो वही हूबहू क्यों नहीं है? यही डिसिमिलरिटीज़ के वजह से आपके भाई या बहन, आपके पिता आपके जैसे हूबहू नहीं है, है ना। हम मानते हैं आप, आप में बहुत सारे कैरेक्टर पिता के आते हैं और भाई बहन का बहुत सारा कैरेक्टर मिलता जुलता है, लेकिन हंड्रेड परसेंट सभी कैरेक्टर तो नहीं मिलते हैं ना। फॉर एग्जाम्पल, आप में जो है किसी को कोई और चीज़ में इच्छा होता है, है ना, किसी को कोई और चीज़ में इच्छा होता है, कोई किसी को क्रिकेट खेलना पसंद है तो किसी को वॉलीबॉल खेलना पसंद है। तो बताइए इच्छा तो सेम नहीं है यहाँ पर, उसकी छोड़िए। अब ना, अब यहाँ पर से बॉडी में आ जाइए। हो सकता है कि आपका भाई क्या हो, गोरे हो, और आप कैसे हैं, काले हैं, तो यहाँ पर डिसिमिलरिटीज़ हुआ ना। और आपके पेरेंट्स क्या हो, गोरे हो और आप काले हो, तो ये सब वेरिएशन की वजह से होता है। अंडरस्टूड? तो इसी को हम कहते हैं variation refer to the dissimilarities between parents and progeny and progeny among themselves. तो ये प्रोजेनी अमोंग देमसेल्व्स का मतलब आप लोग समझ गए होंगे, I hope. Okay, for examples the offspring resembles the parent but not the identical to parent. That was the same what I have spoke. देखिए जो हमने कहा वही बात है कि for example the offspring resemble the parent, offspring पिते के, पिता के समान लगते हैं, पेरेंट्स के समान लगते हैं, बट पेरेंट जैसे तो नहीं होते हैं ना, है कि नहीं? समझ रहे हैं कि नहीं? आप समझते होंगे पिता होना और पिता जैसे होना अलग बात है, है ना, तो बात कुछ दूसरा है, मतलब ऐसा मत समझिएगा, ठीक। चलिए, appearance of variation during reproduction. अब देखिए रिप्रोडक्शन के समय जो Variations आते हैं क्या आते हैं?
During reproduction whether sexual और asexual, offspring receive two types of features from parents. देख लीजिए, कहा जाता है कि रिप्रोडक्शन चाहे असेक्सुअल हो या फिर सेक्सुअल हो, तो प्रोजेनी जो होते हैं पेरेंट्स से दो गुण को प्राप्त करते हैं, दो फीचर को प्राप्त करते हैं। चलिए देखिए, चलिए देखते हैं कि वो क्या फीचर है। A common basic body design which is reflected in the form of similarities, similarity between parent and offspring, है ना। तो देखिए क्या कहा जा रहा, क्या एक कॉमन बॉडी डिजाइन। अब देखिए आपके पेरेंट्स के जैसे बॉडी है वैसे तो आपके भी बॉडी है, है ना। ऐसा थोड़ी है कि आपके पेरेंट्स के बॉडी में चार हाथ है और आप में दो ही हाथ हैं, ऐसा तो नहीं होता। जैसा आपका, आपके पिता के पास दो ठो आँख है तो आपके पास भी दो ठो आँख होता है, है ना, है कि नहीं। दो कान उनके भी पास होते, दो कान आपके भी पास हैं। तो ये बॉडी डिजाइन सेम हुआ। तो पहला ये हो गया। तो अब बताइए असेक्सुअल हो या सेक्सुअल, दोनों में तो ये बात होता है ना। चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं दूसरा फीचर्स को जानने के लिए। ओके, क्या a slight stubble changes means slight changes, the variations which are responsible for difference in offspring generation. Okay, देखिए थोड़ी सी परिवर्तन आ जाती है ऑफस्प्रिंग वाले जनरेशन में, है ना। तो हूबहू तो सभी चेंजेस नहीं आते ना, बॉडी डिजाइन सेम है, हर एक डिजाइन तो सेम नहीं होगा ना, है कि नहीं। हमने माना कि बॉडी का स्ट्रक्चर, संरचना जो होता है सब चीज़ एक जैसा होता है। अब वहाँ पर कलर तो अप्लाई नहीं कर सकते सेम वाला, है कि नहीं। समटाइम्स कलर सेम होते हैं लेकिन हर हमेशा नहीं होते हैं ना, है कि नहीं। अब मान लीजिए माताश्री कैसी है, काली है, पिताश्री कैसे हैं, गोरे हैं, बच्चे कैसे हुए, गोरे हुए, तो यहाँ पर तो माता के जैसे नहीं दिख रही है, तो कैसे सिमिलर हुआ, डिफरेंट हो गया ना। अब मुंह जो है, मान लीजिए मुंह का स्ट्रक्चर जो है माँ के जैसे हो गया, लेकिन कलर पिता का आ गया, तो बताइए यहाँ पर तो चेंजेस हो रहा है ना, डिफरेंस आ रहा है ना ऑफस्प्रिंग जनरेशन में। तो यही बात को यहाँ पर कहा जा रहा है, slight changes the variation which are responsible for difference in offspring generation. तो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, वेरिएशन रिस्पॉन्सिबल है, है ना। थोड़ा चेंजेस जो लाता है ना ऑफस्प्रिंग जनरेशन में, इसके लिए कौन है रिस्पॉन्सिबल, वेरिएशन। ओके, अब देखिए क्या कहा जा रहा है नेक्स्ट बात कि वेरिएशन यहाँ पर ख़त्म हो गया, दो बात जो हमने बोला था, है कि नहीं, दो फीचर्स, यही दो फीचर्स हैं। ओके, अब देखिए variation during sexual reproduction appear due to, अब कहा जा रहा है कि वेरिएशन जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आता है, क्यों, देख लेते क्यों आता, किसके वजह से आता। Error in DNA replication at the time of cell division. हम लोग में क्या होता है कि गैमेट फॉर्मेशन के समय सेल डिवीजन होता, और वही गैमेट बनता, ठीक। तो अब बताइए, क्योंकि हम लोग का गैमेट क्या होता है, हैप्लॉइड होता है ना। तो दो हैप्लॉइड गैमेट आकर के मिलते हैं तब तो आकर के एक डिप्लॉइड जाइगोट बनता है ना। तो वही बात हमने DNA रेप्लिकेशन के बारे में पिछले क्लास में, हमने रिप्रोडक्शन वाला क्लास में बात किया था। तो आप अगर अभी तक वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जा करके यूट्यूब पे कुछ नहीं, बस सर्च करना है क्या, Sanjeet biological world, है ना, आपका अपना यूट्यूब चैनल, ठीक, Sanjeet biological world. तो यहाँ पर आपको सारे वीडियो आ जाएंगे या फिर आप प्ले लिस्ट में जा करके देख सकते हैं। ओके, चलिए, तो क्या होता है कि वेरिएशन आने का वजह क्या, DNA रेप्लिकेशन में एरर होना, सेल डिवीजन के समय DNA रेप्लिकेशन में गलतियां होना, खामियाजा होना। ओके, इसके कारण वेरिएशन आता पहला। दूसरा, crossing over during meiosis at the time of at the time of formation of gametes, है ना। अब क्या होता है कि गैमेट्स फॉर्मेशन के समय क्रॉसिंग ओवर का होना, ये भी वेरिएशन का एक कारण है। अब क्रॉसिंग ओवर का मैं फिगर जरूर दिखाऊंगा अभी आपको, जस्ट पहले ये कंप्लीट कर लेता हूँ। ओके, अब random union of male and female gamete at the time of fertilization. अब कहा जा रहा है कि मेल और फीमेल गैमेट का मिलना, मतलब मिलन होना, ये भी एक क्या होता है, वेरिएशन का कारण होता है। हमने ये देख लिया कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वेरिएशन आते क्यों है, ये तो समझ गए आप लोग, समझ गए ना, एनी प्रॉब्लम? अगर फिर भी आप लोग को प्रॉब्लम हो रहा तो you can comment me. Okay, now let's come to the next slide. Okay, हमने आपको ये दिखाने वाला था। देखिए देखिए यहाँ पर क्रॉसिंग ओवर कैसे हो रहा। देखिए यहाँ पर दो क्रोमोसोम है, एक ये एक ये, है ना। अब यहाँ पर देखिए इसके आपस में इसको और इसको हम क्या कहते हैं, दो सिस्टर क्रोमेटिड कहते हैं, है ना। ये ये आपस में क्या होते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड होते हैं। लेकिन जब बात करें हम ये ब्लू वाला और रेड वाला की, तो ये तो क्या हो गया, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड हो गया, है ना। ये दोनों नॉन सिस्टर क्रोमेटिड है, है कि नहीं। और अगर हम बात करें ये पूरा चारों की, तो ये इसको हम टेट्रेड बोलते हैं, मतलब चार है ना, इसीलिए टेट्रेड बोलते हैं। तो अब देख लीजिए, मान लीजिए एक ठो है मेल से, एक ठो फीमेल से, है ना। तो अब यहाँ पर इसका देखिए कैसे हो रहा है, सेल डिवीजन के समय अब क्या होता है, देखिए अब ये दोनों में देखिए क्या क्रॉसिंग ओवर होगा, एक यहाँ पर है, एक यहाँ देखिए, एक क्रोमोजोम, दो क्रोमोजोम, एक रेड वाला क्रोमोजोम, एक ब्लू वाला क्रोमोजोम। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऐसे क्या हुआ कि इसके ऊपर ओवरलैप हुआ, है ना, ओवरलैप हुआ। और उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या हुआ कि ये रेड वाला कलर जो है इसमें आ गया, है ना, और इसका ब्लू कलर जो है इसमें चला गया रेड वाला में। तो अब बताइए क्रॉस हो गया ना, क्रॉस हो गया कि नहीं, मतलब इसका गुण इसमें चला गया और इसका वाला गुण इसमें आ गया, है कि नहीं। तो ये क्रॉसिंग ओवर होता हुआ आपको दिख रहा है, है ना। तो यही था क्रॉसिंग ओवर का फिगर आप लोग के सामने, ठीक। तो चलिए हम लोग पीछे वाला स्लाइड पे चलते हैं और कुछ पढ़ने के लिए, ठीक। चलिए देखिए क्या है, variation produced during sexual asexual reproduction is much less than sexual reproduction. हम लोगों ने देखा कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के समय ढेर सारी Variations आ रही हैं, ढेर सारी Variations प्रोड्यूस्ड हो रहे हैं प्रोजेनी में, लेकिन सेक्सुअल में क्यों नहीं, मतलब असेक्सुअल में क्यों कम हो रही है, देख लेते हैं। Variations are introduced, introduced only due to small inaccuracies in D N, in accuracies in DNA replications. अब यहाँ पर देखिए, इसमें DNA रेप्लिकेशन में बहुत कम मिस्टेक होते हैं, नहीं के बराबर होते हैं। दैट्स वाई, दैट्स वाई क्या होता है कि इसमें Variations कम आते हैं। दूसरी बात, there is no crossing over और exchange of, exchange of heredity materials among the parent. There is no crossing over. आपको पता होगा कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन सिंगल पेरेंट से होता है, तो यहाँ पर क्रॉसिंग ओवर क्यों होगा? पेरेंटल, पेरेंटल Heredity मटेरियल का क्रॉसिंग ओवर होगा कैसे? नहीं होगा। चलिए, पहला, दूसरी बात ये हो गया कि इसमें वेरिएशन क्यों नहीं आता। तीसरी बात देख लीजिए, there is no fusion of male and female gamete. Male और फीमेल गैमेट फ्यूज भी नहीं हो रहा। अब बताइए, मेल और फीमेल रहेगा तब तो फ्यूज होगा, है ही नहीं तो फ्यूज कैसे होगा? तो इसीलिए तीसरा कारण था कि वेरिएशन क्यों नहीं आता। चलिए ओके, समझ में आया। अब उसके बाद थोड़ा सा वेरिएशन का थोड़ा कहानी पढ़ लेते हैं। देखिए क्या कहा जा रहा, all the variations acquired by individuals through reproductions and passed on to the next generations are called germinal variations. एक ऐसे वेरिएशन जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू आता है प्रोजेनी में और फिर दूसरे जनरेशन में पास्ट होता है, इसको हम कहते हैं जर्मिनल वेरिएशन और हेरिटेबल वेरिएशन। समझ में आ रहा? जर्मिनल वेरिएशन को हम हेरिटेबल वेरिएशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हेरिटेबल, वेजिटेबल मत समझिएगा, हमने हेरिटेबल की बात की है, हेरिटेबल वेरिएशन भी कहते हैं, है ना। जर्मिनल वेरिएशन को हमने, हम लोगों ने हेरिटेबल वेरिएशन भी कहा। Okay, now let's come to the next slide. Okay, this was, ये तो हम लोगों ने आपको, ये तो हमने आपको समझा ही दिया अभी थोड़ा देर पहले ही, right. Now let's come to the another slide. Okay, <clears throat> देखिए, these variations are necessary for evolution in any species, समझे। और ये वेरिएशन जो है इवोल्यूशन को बढ़त देता है, इसीलिए इवोल्यूशन के लिए इस वेरिएशन का जरूरी है, अति आवश्यक है। यानी वेरिएशन होना अति आवश्यक है, ताकि वेरिएशन होगा वही एक्यूमुलेट होगा, तब तो जाकर के इवोल्यूशन होगा। समझिए, अगर वेरिएशन नहीं होगा तो इवोल्यूशन भी संभव नहीं है। ओके, समझे ना। Without variation there is no evolution, that is the fact only, right. The variation which is not passed on to next generation is called somatic variation. एक ऐसे वेरिएशन जो कि रिप्रोडक्शन के थ्रू नहीं पास्ट होते हैं दूसरे जनरेशन में, उसको हम कहते हैं सोमैटिक वेरिएशन, ठीक। और इसी को हम नॉन इनहेरिटेबल भी कहते हैं, non inheritable, inheritable, okay, non inheritable, समझ में आया? ओके। अब nature support the spread and multiplications and spread of those variations which are advantageous to the organism possessing them. अब कहा जा रहा नेचर, नेचर किसको सपोर्ट करता है? नेचर किसको सपोर्ट करता है? नेचर उन्हीं को सपोर्ट करता है जिसमें वेरिएशंस है। यानी हम ये कह सकते हैं कि नेचर डायरेक्टली वेरिएशन को सपोर्ट करता है जो कि एक ऑर्गेनिज्म में होता है, है ना, उस ऑर्गेनिज्म को सपोर्ट करता है फलने के लिए, फूलने के लिए, मतलब पूरा विश्व में फैलने के लिए और अपने, अपना मल्टीप्लाई, अपना मल्टीप्लिकेशन करने के लिए। मतलब कोई भी ऑर्गेनिज्म तभी इस दुनिया में बढ़ सकता है या फिर इस दुनिया में स्प्रेड कर सकता है जबकि उसको एनवायरनमेंट सपोर्ट कर रहा है। और एनवायरनमेंट सपोर्ट कब करेगा? जब उनमें Variations आएंगे। Without variations there is no support from natures. Okay, सीधा समझ लीजिए, अगर आपके पास रुपया नहीं है तो आपके पास सपोर्टर्स भी नहीं होंगे, और आपके पास रुपया है तो आप सपोर्टर्स को खरीद सकते हैं। That's the fact. Okay, ऐसा ही होता है, है ना।
तो देखिए सच वेरिएशन, ऐसे वेरिएशन जो कि इसको इन्वायरमेंट में रहने के लिए सपोर्ट करें और अपकमिंग, अपकमिंग कंडीशन चेंजेस, मतलब अपकमिंग चेंजेस वाला कंडीशन में रहने के लिए सपोर्ट करें, ऐसे वेरिएशन को हम क्या कहते हैं, प्री एडेप्टेशन। देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, such variation which prepared the organism for upcoming environmental conditions are called pre adaptations to better survival of organisms. अब देखिए क्या कहा जा रहा है, ऐसा ही वेरिएशन जो कि एक ऑर्गेनिज्म को प्रिपेयर कर दे, क्या कर दे, प्रिपेयर्ड कर दें आने वाले एनवायरनमेंट में परिवर्तन के लिए, मतलब एनवायरनमेंट में आने वाले परिवर्तन के लिए अगर ऑर्गेनिज्म को फुली तैयार कर दें, ठीक, समझ गए, प्रिपेयर कर दें, तो ऐसे एडेप्टेशन को हम क्या कहते हैं, इसको टर्म देते हैं प्री एडेप्टेशंस। और यही प्री एडेप्टेशंस क्या करते हैं कि ऑर्गेनिज्म को सर्वाइवल में मदद करते हैं। ओके, हम आशा है कि आप लोग समझ रहे होंगे, अगर फिर भी समझ में नहीं आता तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, यू आर फ्री। ओके, और नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले, ठीक। चलिए अब चलिए Heredity के बारे में पढ़ते हैं। Okay, heredity it helps in understanding the basis of similarities between closely related individuals. Heredity बताता है कि आप में और आपकी क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज में या इंडिविजुअल में क्या समानताएँ हैं, है ना, यही समानताएँ को दर्शाता है। Okay, it also help to explain difference between parent and offspring and in siblings. Sibling का मतलब होता है रियल ब्रदर्स एंड सिस्टर, आपके सगे भाई बहन, दैट मीन्स सिबलिंग। सिबलिंग का मतलब होता है सगा भाई बहन। ओके, Heredity कहता है और समझाता है कि difference between parent and offspring, मतलब पेरेंट और ऑफस्प्रिंग के बीच में क्या अंतर है, what's the difference between parent and offspring and between offspring themselves, that is between sibling. समझ में आ रहा, एक सिबलिंग सिबलिंग के बीच में क्या अंतर है, ये भी चीज़ को Heredity डिफाइन करता है, बताता है। ओके, ओके ना, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर ये देख रहे होंगे ये फिगर हमने क्यों दिया, ये कमाल है Heredity का ही, ठीक। तो मान लीजिए आप में, मान लीजिए आपके माता पिता के पास, मान लीजिए आपके माता का कान जो है ऐसे क्या था, फ्री ईयर लोब वाला था, और पिता का ऐसे अटैच्ड ईयर लोब था। और क्या हुआ कि मा-, माता पिता में रिप्रोडक्शन होने के बाद आपका जन्म हुआ और आप में कौन सा वाला आया वो देखिए, और तब पता चलेगा कि आप में क्या चीज़ इनहेरिट हुआ, है ना। कान को मिलाइए, हो सकता है कि कभी-कभी दोनों से अलग भी हो सके, लेकिन अक्सर क्या होते हैं कि आपके माता-पिता में से ही एक होते हैं, समझे।
यही चीज़ हो सकता है कि आपका भी ईयर लोब अटैच्ड हो या फिर फ्री हो। तो चलिए, ये भी heredity का कमाल है। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ free and attached ear lobe, ए में आपका फ्री वाला है, देख लीजिए यहाँ पर चिपका हुआ नहीं है, यहाँ पर देखिए चिपका हुआ है ना। चलिए, अब inherited character और ट्रेट। अब inherited character और ट्रेट किसे कहते हैं, इसको तो हमने पीछे ही देख लिया। चलिए फिर भी एक बार पढ़ लेते हैं। The character, the character that is, that is passed on to the offspring from parent to from parent are called inherited character. समझ में आया? समझ में आया? देखिए क्या कहा जा रहा कि वह कैरेक्टर जो कि आपके पेरेंट से पास होकर के आप में आया, यानी पेरेंट से पास होकर के प्रोजेनी में आया, ऑफस्प्रिंग में आया, ऐसे कैरेक्टर को हम क्या कहते हैं? Inherited character. Okay, for examples skin colour, eye colour, shape of nose, okay, and hair colour, texture, hair colour and texture, and ear lobe types. Okay, understood. तो ये आपका जो है क्या है, heredity का एग्जाम्पल्स है, है ना, है कि नहीं? चलिए, समझ में आया? मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि heredity क्या-क्या करता है और inherited character क्या-क्या है, ये तो आपको समझ में आया होगा, समझे? तो अब चलिए हम लोग चलते हैं दूसरे कैरेक्टर, जिसको क्या कहते हैं, नॉन inherited character. चलिए, ओके, या फिर Acquired character, उसके तरफ बढ़ते हैं। चलिए, inherited character हमने पढ़ लिया, अब Acquired character की तरफ बढ़ रहे हैं। ओके, अब देखिए Acquired character क्या होता है। एक्वायर्ड का मतलब होता है पाया हुआ, है ना, पाया हुआ कैरेक्टर जो ना आप, जो कि आपसे आपने नेचर से पाया। कहाँ से पाया? नेचर से पाया, ठीक। जो आपने नेचर से पाया ऐसा कैरेक्टर को हमने क्या कहा? Acquired character. देखिए, some character in an individuals, individual temporarily, temporarily developed, temporarily developed, okay, developed in response to environment scare, environment, okay. कुछ ऐसे कैरेक्टर होते हैं एनवायरनमेंट के रिस्पॉन्स में आपको करना पड़ता है या फिर सीखना पड़ता है, है कि नहीं? आप मान लीजिए आपके घर जो है नदी के पास है तो आपको तैरना आना चाहिए, ये वहाँ की रीत हो जाता है, तो आपको वहाँ पर तैरना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, है कि नहीं? क्योंकि कभी भी कुछ हो सकता है, कभी फ्लड का पोजीशन हो सकता है, तो इसीलिए आप तैयार होके रहते हैं, है ना, है कि नहीं? तो ये आपका Acquired character हो गया, है ना, है कि नहीं? अब दूसरी बात देखिए, Acquired character क्या क्या है ये देख लीजिए। देखिए ये टेम्परेली है जो कि नेचर के फोर्स में हम लोग करते हैं। अब देखिए क्या है, स्केयर ऑन, क्या कहा जा रहा है, स्केयर ऑन द फोरहेड और आर्म्स। अब देखिए दाग या धब्बा, चोट लगने का निशान जो होता है आर्म पे हो या फोरहेड पे हो या कहीं भी बॉडी के पार्ट्स में हो, इसको हम क्या कहते हैं, ये Acquired character है। उसके बाद सन टैंड स्किन, धूप से जला हुआ स्किन। उसके बाद आप knowledge, skills, swimming, etcetera etcetera etcetera, E T C etcetera. Okay, तो ये सभी कैरेक्टर्स जो हैं ये Acquired character हैं, ये आपके बच्चे में इंट्रोड्यूस्ड नहीं होते हैं। कहने का मतलब ये कैरेक्टर पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में नहीं जा सकता, है कि नहीं? अगर ऐसा होता तो क्या होता है कि साइंटिस्ट का बच्चा अक्सर साइंटिस्ट ही होता है कि नहीं, है ना? तो इसीलिए ये नहीं, मतलब मेरा कहने का मतलब है अगर ऐसा होता तो होता है कि नहीं? अगर Acquired character भी जो है Inherited character जैसे काम करने लगे तो क्या होगा, साइंटिस्ट का बच्चा तो साइंटिस्ट होगा ही, डॉक्टर का बच्चा डॉक्टर, और जो गरीब है उसका बच्चा गरीब, ऐसा है ना? मतलब जो काम करता है वो ऐसा बुद्धि लेके आएगा, नया चीज़ सीखने का कोशिश ही नहीं करेगा, है कि नहीं? ऐसा नहीं होता, है कि नहीं? आजकल राजा वही बनता है जो उसके लायक हो, है कि नहीं? सब कोई राजा नहीं बनता है ना। तो यही बात है। ये क्यों, क्यों ऐसा हमने कहा? क्योंकि Acquired character कभी इनहेरिट नहीं होता, है ना? इसीलिए, इसीलिए कभी-कभी मिट्टी रिक्शा वाला का बेटा भी इंजीनियर बनता है, कभी-कभी रिक्शा वाला का बेटा भी क्या बनता है, आईएएस ऑफिसर बनता है, समझे? इसीलिए, समझे, क्योंकि वो उसके पोजीशन के लायक है, वो उससे उसके हकदार है। ओके, समझ में आया? चलिए ज़्यादा ही भाषण दे दिया मैं इसके ऊपर। चलिए अब देखिए, character in living organism depend upon protein. ये कैरेक्टर जो हम लोग में आता है ना, ये protein पे डिपेंड करता है, जो कि हमारा सेल खुद ब खुद बनाता है, सेल अपने अंदर ही बनाता है। समझ में आ रहा? उसके बाद देखिए, introduction as to which protein should be, instruction as to which protein should be manufactured at the given time. A cell In a cell are stored in the gene located on the chromosomes. देखिए कौन समय में कौन सा protein बनेगा, किस समय कौन सा protein बनेगा, इसका इंफॉर्मेशन जो है हम लोग के सेल के जीन में स्टोर्ड होते हैं, जो कि क्रोमोजोम्स पे होते हैं, located on the chromosomes, understood, जो कि क्रोमोजोम के ऊपर लोकेटेड होते हैं, है ना, स्थापित होते हैं। वही क्या करते हैं, यही वही जो है बताता है कि कौन सा कैरेक्टर कब क्या कहते हैं इन्फ्लुएंस्ड होगा, समझ में आ रहा, या फिर कौन सा protein किस समय बनेगा। मैंने यहाँ पर ये देखा कि कैरेक्टर की को कंट्रोल करने वाला कौन है, protein, और protein को कंट्रोल कौन कर रहा है, जीन। जीन क्या है, DNA का सेगमेंट है। अब देखिए क्या कहा जा रहा है, instruction as to which protein should be manufactured at a given time, a cell are in a cell, यहाँ पर हम लगा देते हैं in, in a cell are stored in gene, मतलब सेल में कौन सा protein कब बनेगा इसका इंफॉर्मेशन जीन में स्टोर्ड रहता। अब जीन कहाँ पर रहता, located on the chromosome. Gene कहाँ रहता, क्रोमोजोम के ऊपर रहता। ओके, जीन कहाँ रहता, क्रोमोजोम के ऊपर। यहाँ पर क्रोमोजोम लिखा हुआ देख लीजिए, है कि नहीं, ये है क्रोमोजोम। ओके, तो चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब देखिए, ओके ना देखिए जीन आर, हमने जो कहा gene are segment of deoxyribonucleic acid, that is DNA molecules. Okay, gene क्या है, DNA मॉलिक्यूल्स, यानी DNA का सेगमेंट है। ओके, DNA का फुल फॉर्म आप लोग को पता ही होगा, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। क्या कहते हैं, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। अब देखिए, the message for the synthesis of particular protein is encoded in DNA as a sequence of nucleotide. Okay, अब देखिए क्या कहा जा रहा, the message for the synthesis of particular protein is encoded in DNA as a sequence of nucleotide. अब देखिए एक कौन सा protein सिंथेसाइज होगा, कौन सा protein बनेगा, इसका इंफॉर्मेशन, इस protein का इंफॉर्मेशन जो होते इनकोडेड होते हैं, मतलब भरे होते हैं DNA में। कैसे भरे होते हैं, as a sequence, as a sequence सीक्वेंस क्या? न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस। न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं? Nitrogenous base. Okay, understood. Now the base that stored in DNA are adenine, thymine, guanine and cytosines. These are the base. Okay, तो bases, bases are of two types. One is purine, okay, and next is pyrimidine. Okay, purine and pyrimidine bases. Okay, now let's come to the point. Different proteins are needed to carry out different functions and to control development of various character. Okay, समझ में आ रहा है? तो क्या कहा जा रहा है कि हम लोग के शरीर में हर एक कैरेक्टर को कंट्रोल करने के लिए, हर एक कैरेक्टर को कंट्रोल करने के लिए अलग-अलग protein होते हैं, अलग-अलग टाइप के प्रोटीन्स होते हैं। देखिए यहाँ पर डिफरेंट कह दिया है ना, different proteins are needed to carry out different function and to control development of various characters. कहा जा रहा है कि डिफरेंट protein चाहिए होता है डिफरेंट फंक्शन होने के लिए हम लोग का बॉडी में, और इसके बाद वेरियस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए, वेरियस डेवलपमेंट को कंट्रोल करने के लिए, मतलब वेरियस कैरेक्टर को डेवलप, वेरियस कैरेक्टर का जो डेवलपमेंट होता है, बहुत सारे कैरेक्टर का जो डेवलपमेंट होता है उसको कंट्रोल करने के लिए अलग-अलग protein के ज़रूरत होते हैं। ठीक, तो चलिए मैं आज अपना क्लास को यहीं समाप्त करता हूं और आपसे लेता हूं इजाज़त। और आप अगर नए हैं मेरे क्लास में प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, please subscribe my channel, okay, subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। ओके, लाइक समझे, subscribe, like and share and then comment. देखिए इससे मेरा एनर्जी बना हुआ होता है, आप मेरा एनर्जी को बूस्ट करते रहेंगे तो मैं आपको बूस्ट करता रहूँगा। ठीक, best of luck, thank you. Okay, चलिए तो मैं अपना क्लास को यहीं पर समाप्त करता हूँ।